नमस्कार, मैं Dushyant Singh एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत ही बढ़िया तरीके से चल रही होगी। आप जानते हैं कि आगामी समय में आर ओ आर ओ का एग्जाम होना है, U P P C S pre का एग्जाम होना है, तो उसके लिए करंट अफेयर्स हम कर रहे थे। मैंने आपको घटनासार की समरी प्रोवाइड करा दी है। इसके अलावा घटना चक्र की जो eyedrishti वाली बुक आती है उसकी समरी भी मैं आपको प्रोवाइड करा चुका हूँ। ये एजुटेरिया की करंट अफेयर्स की बुक है। इस बुक के लास्ट में 10 प्रैक्टिस सेट के फॉर्म में क्वेश्चंस दे रखे होते हैं, तो हर प्रैक्टिस सेट में 50 क्वेश्चन है, तो 10 प्रैक्टिस सेट में कुल मिलाकर के 500 पूरे वर्ष के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस बुक में दे रखे हैं। तो इसको भी आप एक बार देख लीजिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन आंसर फॉर्म में चीज़ें हैं तो जल्दी से याद भी आपको हो जाएंगी और यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपको आगामी परीक्षाओं में देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं जिससे कि आपको चीज़ों को समझने में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस खिलाड़ी को वर्ष 2023 के बैलन डी'ओर अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो बैलन डी'ओर अवार्ड मिला है लियोनेल मेसी को, इनका नाम आपको याद रखना है। दूसरा है, नागरिक उड्डयन महानिदेशालय से ड्रोन लाइसेंस प्राप्त करने वाली भारत की पहली कंपनी कौन बनी है? इस कंपनी का नाम है थ्रोटल एरोस्पेस सिस्टम। ठीक है, ये भारत की पहली कंपनी है जिसको नागरिक उड्डयन महानिदेशालय से ड्रोन लाइसेंस मिला है। ब्रिटिश एंड्योरेंस चैंपियनशिप में भाग लेने वाली पहली महिला भारतीय कार रेसर, इनका नाम है हुमैरा मुश्ताक, नाम याद रखेंगे। हाल ही में किस कंपनी ने भारत की सैटेलाइट आधारित गीगाबिट ब्रॉडबैंड सेवा शुरू की है? तो ये जो सेवा स्टार्ट करी है ये रिलायंस जियो ने स्टार्ट करी है। हाल ही में केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल द्वारा मुंबई में पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रूज लाइनर लॉन्च किया गया है। इस क्रूज लाइनर का नाम क्या है? क्रूज लाइनर का नाम है कोस्टा सेनेना। हाल ही में the Hindu business line change maker award 2023 में change maker of the year पुरस्कार किसको मिला है? तो 2023 का जो change maker of the year award मिला है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को मिला है, आरबीआई को मिला है। हाल ही में किस देश ने दुनिया की पहली पैसेंजर कैरिंग फ्लाइंग टैक्सी, जिसका नाम है ई हैंग्स E H two sixteen S, इसको मंजूरी दी है? तो ये चीन की है। ठीक है, नाम इसका याद रखेंगे ई हैंग्स E H two sixteen S. ठीक है, ये पैसेंजर कैरिंग फ्लाइंग टैक्सी है, दुनिया की पहली है, चाइना ने इसको लॉन्च किया है। इसके बाद में आता है आपका आठवां क्वेश्चन, नवंबर 2023 में पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सुरक्षा शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ पे किया गया? ये ब्रिटेन में हुआ। भारत का पहला शहर कौन सा है जिसे यूनेस्को ने सिटी ऑफ लिटरेचर के रूप में मान्यता दी है? तो ये कोझिकोड है, केरल का शहर है। सतर्कता जागरूकता सप्ताह 2023 की जो थीम है वो क्या है? इसकी थीम है भ्रष्टाचार का विरोध करें, राष्ट्र के प्रति समर्पित रहें। हाल ही में जारी प्राइम ग्लोबल सिटीज इंडेक्स 2023 में कौन सा शहर जो है वो शीर्ष स्थान पर रहा है? तो ये मनीला है, फिलीपींस की राजधानी। निम्नलिखित में से कौन एडलेगिव हुरून इंडिया परोपकार सूची 2023 में शीर्ष स्थान पर है? तो शिव नाडार। ठीक है, शिव नाडार जो है इस हुरून इंडिया परोपकार सूची 2023 में पहले स्थान पर है।
भारतीय मूल की किस लेखिका को 2023 के ब्रिटिश अकादमी पुस्तक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? नंदिनी दास को। किस व्यक्ति ने young wild life photographer of the year 2023 का पुरस्कार जीता है? इनका नाम है विहान तालिया विकास। प्रोजेक्ट कुश के तहत किस संस्था द्वारा लॉन्ग रेंज की सरफेस टू एयर मिसाइल, जिसका नाम है L R S A M, ठीक है, L R S A M का मतलब ही यही है, एल आर का मतलब है long range, S A M का मतलब है सरफेस टू एयर मिसाइल, ठीक है। इसका निर्माण किसके द्वारा किया जा रहा है? तो ये डी आर डी ओ के द्वारा इसका निर्माण किया जा रहा है। हाल ही में कोलिन डिक्शनरी ने वर्ड ऑफ द ईयर 2023 किसको चुना है? तो ए आई को जो है कोलिन डिक्शनरी के द्वारा वर्ड ऑफ द ईयर 2023 के रूप में मान्यता दी गई है। ए आई का मतलब आप जानते ही हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। निम्न में से भारत का कौन सा विश्वविद्यालय अपना खुद का उपग्रह लॉन्च करेगा और इस उपग्रह का नाम क्या है? S S A M U S A T. तो याद रखना भी इसको बड़ा आसान है क्योंकि ये अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के द्वारा लॉन्च किया जाएगा और नाम भी इसका जो है ए एम यू के नाम से ही जुड़ा हुआ है, S S A M U S A T. One day विश्व कप इतिहास में, वनडे विश्व कप में भारत की ओर से सबसे ज्यादा विकेट लेने वाला गेंदबाज हाल ही में कौन बना? मोहम्मद शमी, आप सभी को पता होगा। रोसोटॉम कंपनी द्वारा किस देश में दुनिया का सबसे ऊंचा परमाणु रिएक्टर अनुसंधान स्थापित किया गया है? तो ये बोलीविया में स्थापित किया गया है। हाल ही में अपने सभी जिलों में हॉलमार्किंग केंद्र स्थापित करने वाला पहला स्टेट बना है केरला। वैसे क्योंकि मैंने आपको घटना सार कराई है, घटना चक्र की जो आई दृष्टि वाली बुक है उसकी जो समरी है सूक्ष्म दृष्टि के नाम से जो उसमें आती है वो भी मैंने आपको प्रोवाइड कराई है। तो काफ़ी सारी चीज़ें आपको ऐसी लग रही होंगी जो आपने पढ़ी होंगी, ठीक है। तो ये जो है क्वेश्चंस अगर आप देख लेंगे, 500 क्वेश्चन है, 10 प्रैक्टिस सेट है, हर प्रैक्टिस सेट में 50 क्वेश्चन है। इसको भी अगर आप 2-3 बार देख लेंगे तो काफ़ी सारे क्वेश्चंस इस सीरीज में से भी आपको देखने को मिल जाएंगे। आयुर्वेद में नवाचार और अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए किस मंत्रालय के तहत केंद्रीय आयुर्वेद विज्ञान अनुसंधान परिषद ने आयुर्वेद ज्ञान नैपुण्य पहल, ठीक है, आयुर्वेद ज्ञान नैपुण्य पहल, इसका संक्षिप्त रूप है अग्नि, इसकी शुरुआत की है। तो ये आयुष मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई है। हाल ही में प्रदान किए गए जीआई टैग उत्पादों के संबंध में कौन सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। तो इसमें से सभी जो है सुमेलित हैं। काजू जो है गोवा, गोवा से रिलेटेड है और जम्मू कश्मीर के केसर को जीआई टैग मिला है, लद्दाख के बकथॉर्न फल को जो है जीआई टैग मिला है। ये सी वाला याद रखना, इस बार छप सकता है पेपर में, ऐसा बिल्कुल आप अनुमान लगा सकते हैं। हाल ही में हुई नियुक्तियों के संबंध में कौन सुमेलित है? तो ये सारे सुमेलित हैं। नीदरलैंड के प्रधानमंत्री हैं मार्क रूट, लाइबेरिया के राष्ट्रपति हैं जोसेफ बोकाई और अर्जेंटीना के प्रेसिडेंट हैं जेवियर गेरार्डो माइली। भारतीय मसाला अनुसंधान संस्थान आईसीएआर, ठीक है, और आईआईएसआर कोझिकोड ने आईआईएसआर चंद्रा नामक एक अधिक उपज वाली किस मसाले की नई किस्म को विकसित किया है? तो नाम याद रखेंगे, काली मिर्च की किस्म है जिसका नाम है आईआईएसआर चंद्रा, ठीक है।
इसके बाद में आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस एक्सप्रेस वे को उत्तर प्रदेश के पहले एक्सप्रेस वे के रूप में विकसित किया जाएगा? तो ये बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे है। दुनिया के पहले थ्री मुद्रित मंदिर का निर्माण किस राज्य में किया गया है? ये तेलंगाना में किया गया है। नवंबर 2023 में पाकिस्तान के सर्वोच्च नागरिक सम्मान, जिसका नाम है निशान पाकिस्तान से सम्मानित होने वाले चौथे भारतीय कौन बने हैं? इनका नाम है सैयदना मुफद्दल सैफुद्दीन। भारत और नेपाल के बीच सत्रहवें संयुक्त सैन्याभ्यास सूर्य किरण का आयोजन कहाँ पे किया गया? सूर्य किरण का आयोजन हुआ है उत्तराखंड में। नवंबर 2023 में बंगाल की खाड़ी में आए चक्रवात माइकोंग। माइकोंग चक्रवात का नाम याद रखेंगे, बंगाल की खाड़ी में आया। इसका नामकरण किसके द्वारा किया गया? म्यांमार के द्वारा किया गया। हाल ही में किस देश ने नई दिल्ली स्थित अपने दूतावास को स्थायी रूप से बंद करने की घोषणा की है? तो अफगानिस्तान का जो दूतावास था न्यू दिल्ली में, उसने उसको स्थायी रूप से बंद करने की घोषणा कर दी है। खेलो इंडिया पैरा गेम्स का पहला संस्करण कहाँ पे आयोजित किया जाएगा? नई दिल्ली में। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस राज्य में ब्रह्म कुमारीज द्वारा आयोजित राष्ट्रीय शिक्षा अभियान नए भारत के लिए नई शिक्षा, ठीक है, इस अभियान का नाम है, इसका शुभारंभ कहाँ से किया है? तो ये उड़ीसा से किया है। निम्नलिखित में से किसे वर्ष 2024 के लिए संयुक्त राष्ट्र लेखा परीक्षक पैनल का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो गिरीश चंद्र मुर्मू को जो है उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है। भारत ने दो महीने की रोक के बाद में किस देश के नागरिकों के लिए इलेक्ट्रॉनिक वीज़ा सेवाएँ फिर से स्टार्ट कर दी हैं? तो कनाडा के लिए जो है इनको रोक दिया गया था, फिर दोबारा से इनको स्टार्ट कर दिया गया है। निम्नलिखित में से किस भारतीय खिलाड़ी ने दोहा में आयोजित आईबीएसएफ विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप का खिताब 26वीं बार जीता है? इनका नाम है पंकज आडवाणी। आगे बढ़ते हैं, सौरव गांगुली को किस राज्य का ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया गया है? तो इसका आपको पता ही होगा, पश्चिम बंगाल। ठीक है, छात्रों के लिए समान अवसर सुनिश्चित करने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार ने हाल ही में हर बच्चे के लिए हर अधिकार नामक अभियान स्टार्ट किया है? ये अभियान उत्तर प्रदेश से संबंधित है। चौवनवें अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म महोत्सव 2023 का आयोजन गोवा में किया गया था। आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का खिताब किसको मिला है? विराट कोहली को। सबसे ज्यादा रन इन्होंने बनाए थे वर्ल्ड कप 2023 में। सैनिस पलासियोस ने मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब जीता है। तो सबसे पहले तो इनका नाम याद रखेंगे, सेनिस पलासियोस, मिस यूनिवर्स 2023 की विजेता। इनका संबंध किस देश से है? निकारागुआ से। एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग यानी एपेक देशों का शिखर सम्मेलन 2023, इसका आयोजन कहाँ पे किया गया? ये यूएसओ के सैन फ्रांसिस्को में। आईसीसी हॉल ऑफ फेम के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो ये सारे कथन जो है आईसीसी हॉल ऑफ फेम के संबंध में सत्य हैं। पहला कथन है Diana Edulji ICC hall of fame में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर बन गई हैं। डायना एडुलजी का नाम याद रखेंगे। पूर्व ओपनर वीरेंद्र सहवाग को भी आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। इसके अलावा श्रीलंका के अरविंद डिसिल्वा को भी ये सम्मान मिला है।
पोलिश रम कंपनी डिक्टाडोर का नेतृत्व करने के लिए एआई पावर्ड ह्यूमनाइड रोबोट को नियुक्त किया गया है। तो इस एआई पावर्ड ह्यूमनाइड रोबोट का नाम क्या है? नाम है इसका मीका, याद रखेंगे। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2023 का खिताब किसने जीता? ये पंजाब ने जीता है। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के इतिहास में टाइम आउट होने वाले दुनिया के पहले क्रिकेटर कौन बने हैं? एंजेलो मैथ्यूज। आगे देखते हैं, छियालीसवां प्रश्न है, हाल ही में मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इनका नाम है हीरालाल सामरिया। नौवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2024 जो है किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? ये हरियाणा में आयोजित होगा नौवां अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव। ये क्वेश्चन जो है ये छपेगा क्वेश्चन पेपर में, आप देख लेना। गीत अबंडेंस इन मिलेट्स के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? सारे कथन सत्य हैं। अबंडेंस इन मिलेट्स ये जो गीत है इसे best global music performance category में ग्रैमी अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया। इसे गाया किसने है, मतलब किसने तैयार किया है? तो फाल्गुनी शाह और गौरव शाह के साथ मिलकर के पीएम मोदी ने इसको तैयार किया है। ऐसा पहली बार है जब किसी राजनेता को दुनिया के सबसे प्रतिष्ठित ग्रैमी नॉमिनेशन में जगह मिली हो। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आएगा ही आएगा। फिफ्थ राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022-23 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो इससे जुड़ी हुई चीजें हैं कि बड़े राज्यों में केरल जो है शीर्ष स्थान पर रहा है खाद्य सुरक्षा सूचकांक में, छोटे राज्यों में गोवा को पहला स्थान मिला है और केंद्र शासित प्रदेशों की यूनियन टेरिटरीज की बात करें तो जम्मू कश्मीर को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। माउंट एवरेस्ट के पास 21,500 फीट से स्काई डाइव करने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो इनका नाम है शीतल महाजन। ये पहला प्रैक्टिस सेट था, 50 क्वेश्चन आपने जल्दी जल्दी देखे। दूसरे की तरफ चलते हैं। दूसरे प्रैक्टिस सेट का पहला क्वेश्चन है इंटरनेशनल माइग्रेशन आउटलुक 2023 के अनुसार 2021 और 22 में आर्थिक सहयोग और विकास संगठन, जिसको आप OECD के नाम से जानते हैं, तो संगठन देशों में सबसे अधिक अंतर्राष्ट्रीय प्रवास प्रवाह किस देश में हुआ? तो ये भारत में हुआ है। किस राज्य में पहली बार पेंट ब्रश स्विफ्ट तितली की तस्वीर खींची गई और उसका दस्तावेजीकरण किया गया है? तो पेंट ब्रश स्विफ्ट तितली जो है ये हिमाचल प्रदेश से संबंधित है। विश्व पर्यटन संगठन द्वारा भारत के किस गांव को सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव 2023 का प्राइज दिया गया है? तो ये गुजरात का धोर्डो गांव है, इसका नाम आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, छपेगा क्वेश्चन। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने 21 अक्टूबर 2023 को किस शहर में भारतीय सैन्य विरासत महोत्सव के पहले संस्करण का उद्घाटन किया? तो नई दिल्ली में। भारत में क्षेत्रीय रैपिड ट्रांजिट सिस्टम यानी आरआरटीएस के शुभारंभ के अवसर पर साहिबाबाद को दुहाई डिपो से जोड़ने वाली किस ट्रेन को हरी झंडी दिखाई गई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नमो भारत रैपिड एक्स ट्रेन। 18 अक्टूबर 2023 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस राज्य के चतुर्थ कृषि रोड मैप 2023 से लेकर के 28 तक की इसकी समयावधि है, इसका शुभारंभ कहाँ पे किया है? बिहार में किया है।
Automated permanent academic account registry यानी अपार, इसका संक्षिप्त रूप है। अपार के संदर्भ में इन कथनों पर विचार करना है। पहला कथन है कि इसे शिक्षा मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया, सही बात है। और अपार के तहत प्री प्राइमरी से लेकर के उच्च शिक्षा तक प्रत्येक छात्र को एक विशिष्ट पहचान संख्या मिलेगी, ये भी सही है। दोनों चीजें अपार के संदर्भ में सही हैं। किस मामले में सर्वोच्च न्यायालय की पाँच न्यायाधीशों की संविधान पीठ ने समलैंगिक विवाह को वैध बनाने से इनकार कर दिया? तो ये मामला था सुप्रियो और अन्य बनाम यूनियन ऑफ इंडिया। ठीक है, इस वाद का नाम आपको याद रखना है। तो आगे देखते हैं नौवां क्वेश्चन अपना, किस संगठन ने सस्ते पानी की ऊँची कीमत, ये शीर्षक है, इस शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की है, तो ये जारी की गई है World Wide Fund for Nature के द्वारा। नोबेल शांति पुरस्कार विजेता मार्टी अहतिसारी, जिनका हाल ही में क्या हुआ है, निधन हुआ है, ये किस देश के दसवें राष्ट्रपति थे? तो मार्टी अहतिसारी ये फिनलैंड के राष्ट्रपति थे। केरल के विझिनजाम बंदरगाह पर पहुँचने वाला पहला मालवाहक जहाज कौन सा है, जिसका नाम है जेन हुआ फिफ्टीन। हेपेटाइटिस सी के उन्मूलन की दिशा में डब्ल्यू एच ओ द्वारा गोल्ड टीयर का दर्जा हासिल करने वाला पहला देश कौन बन गया है? तो ये दर्जा मिला है इजिप्ट को, मिस्र को। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने अक्टूबर 2023 में किस शहर में नोबेल पुरस्कार विजेता लेखक कवि रविंद्रनाथ टैगोर की प्रतिमा का उद्घाटन किया? तो इसका उद्घाटन किया गया है वियतनाम के बाकने सिटी में। ठीक है, बाकने सिटी नाम याद रखेंगे, वियतनाम का है, यहाँ पर रविंद्रनाथ टैगोर की प्रतिमा का उद्घाटन किया गया है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के साथ अपनी पहली टू प्लस टू विदेश और रक्षा वार्ता आयोजित की है? तो भारत और ब्रिटेन के बीच में टू प्लस टू वार्ता आयोजित हुई है। विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ पे किया गया? थीम थी जिसकी defining year for global health action, तो ये जर्मनी में आयोजित किया गया। विश्व बैडमिंटन रैंकिंग में पहली रैंक हासिल करने वाली पहली भारतीय युगल जोड़ी कौन बन गई है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी, इनको पहली रैंकिंग मिली है। महिला हॉकी एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी 2023 का शुभंकर, इसका नाम क्या है? नाम है इसका जूही। जूही क्या है? एक हथिनी है। आगे देखते हैं, हाल ही में किस राज्य के डंपा टाइगर रिजर्व में टॉड की नई प्रजाति खोजी गई है? ये मिजोरम में खोजी गई है, याद रखेंगे। डंपा टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? ये मिजोरम में है और यहीं पर ही टॉड की नई प्रजाति खोजी गई है। चौथे पैरा एशियन गेम्स 2023 में भारत के ध्वजवाहक, इनका नाम है पारुल परमार और अमित सरोहा। भारत में पहली बार टिलापिया परवोवायरस यानी टीआईपीवी किस राज्य में देखा गया? तो ये तमिलनाडु में देखा गया। इसरो ने किस वर्ष तक अंतरिक्ष में स्वदेशी स्टेशन स्थापित करने का लक्ष्य रखा है? इंपॉर्टेंट है, 2035 तक का लक्ष्य रखा गया है। 2035 तक अंतरिक्ष में इसरो के द्वारा अपना जो है स्वदेशी स्टेशन स्थापित कर दिया जाएगा। हाल ही में नियुक्त हुए व्यक्तियों में से कौन सुमेलित है? सारे सुमेलित हैं। क्रिस्टोफर लक्सन ये न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं। डेनियल नोबोआ ये इक्वाडोर के प्रेसिडेंट नियुक्त हुए हैं। रघुबर दास जो है ये ओडिशा के राज्यपाल हैं।
हाल ही में इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर्स द्वारा किस संस्था को आपदा प्रबंधन में गोल्डन पीकॉक पुरस्कार से सम्मानित किया गया? गोल्डन पीकॉक पुरस्कार आरईसी लिमिटेड को दिया गया है। वर्ष 2023 में कौन सा देश लिम्फेटिक फाइलेरियासिस रोग को समाप्त करने वाला दक्षिण पूर्वी एशिया का दूसरा देश बन गया है? इसका नाम है लाओस। हाल ही में यूरोपीय संसद ने किसे सखारोव पुरस्कार से सम्मानित किया है? इंपॉर्टेंट है, ये छप सकता है आपके पेपर में। सखारोव पुरस्कार मिला है महसा अमीनी को, ये ईरान की है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो के गगनयान मिशन के पहले उड़ान परीक्षण वाहन का नाम क्या है? तो इसका नाम है अबॉर्ट मिशन वन टीवीडी वन। ठीक है। किस भारतीय जहाज ने गिनी की खाड़ी में आयोजित पहले भारत यूरोपीय संघ संयुक्त नौसेना अभ्यास 2023 में भाग लिया? इसका नाम है आईएनएस सुमेधा। आगे देखते हैं, अट्ठाईसवां प्रश्न है, ब्रिटिश अंटार्कटिक सर्वेक्षण के वैज्ञानिकों ने पहली बार अंटार्कटिक क्षेत्र में किसी पक्षी में एवियन फ्लू की मौजूदगी का पता लगाया है। ठीक है, तो ये पक्षी का नाम क्या है? ब्राउन स्कुआ। ब्राउन स्कुआ में एवियन फ्लू की मौजूदगी का पता लगाया गया है। तीन बेसिन जैव विविधता पारिस्थितिकी तंत्र और उष्णकटिबंधीय वन शिखर सम्मेलन 2023 का मेजबान शहर कौन सा था? ब्रेजाविले। इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो इसमें से आपका पहला है, यह इंडिया मोबाइल कांग्रेस का सातवां संस्करण था, बिल्कुल सही बात है। दूसरा गलत है, इसका आयोजन बेंगलोर में नहीं हुआ था। किस देश के द्वारा घोस्ट पार्टिकल या न्यूट्रिनो नामक एक एल्यूसिव पार्टिकल का पता लगाने के लिए पश्चिमी प्रशांत महासागर में ट्राइडेंट नामक दुनिया का सबसे बड़ा न्यूट्रिनो डिटेक्टिंग टेलीस्कोप का निर्माण किया जा रहा है? तो ये ट्राइडेंट का संबंध है चाइना से। ठीक है, चाइना में जो है ये ट्राइडेंट का निर्माण किया जा रहा है। ये दुनिया का दुनिया का सबसे बड़ा न्यूट्रिनो डिटेक्टिंग टेलीस्कोप है। निम्नलिखित में से किस कंपनी के द्वारा भारत का पहला गैसोलीन और डीजल रेफरेंस ईंधन लॉन्च किया गया है? तो ये इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के द्वारा जो है लॉन्च किया गया है। इफ्को द्वारा किस शहर में भारत के पहले नैनो डीएपी तरल संयंत्र का उद्घाटन किया गया? ये गुजरात के गांधीनगर में किया गया। किस राज्य सरकार ने आज़ादी से पहले स्थापित राज्य के सभी सरकारी स्कूलों को हेरिटेज स्कूल घोषित करने की घोषणा की है? तो ये निर्णय जो लिया गया है ये अरुणाचल प्रदेश की गवर्नमेंट के द्वारा लिया गया है। हाल ही में किस देश के प्रथम राष्ट्रपति मर्सिया स्नेगुर का निधन हो गया है? तो ये मोल्डोवा के राष्ट्रपति थे। US India strategic partnership forum द्वारा किसे प्रतिष्ठित ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड्स 2023 प्रदान किया गया? नीता अंबानी को ये अवार्ड मिला है। अल्बानिया की राजधानी तिराना, तो पहला चीज तो याद रखेंगे अल्बानिया, क्योंकि राज्य और वो देश और राजधानियां भी पूछी जाती हैं पेपर में, और हाल विशेष रूप से वे देश और उनकी राजधानियां पूछी जाती हैं जो हाल ही में चर्चा में रहे होते हैं। तो अल्बानिया यहाँ पे याद रखेंगे, अल्बानिया की राजधानी है तिराना। यहाँ पर अंडर 23 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप जो है आयोजित की गई। यहाँ पे स्वर्ण पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी कौन है? रितिका हुड्डा।
निधन से संबंध संबंधित नामों में कौन सुमेलित है, यहाँ से देखना है आपको। बाबा महाराज सातारकर ये किस क्षेत्र से संबंधित थे? ये वारकरी संप्रदाय से रिलेटेड थे, कीर्तनकार थे। प्रोफेसर सलीमुल हक ये जलवायु परिवर्तन विशेषज्ञ थे और बिशन सिंह बेदी ये जो है भारतीय क्रिकेटर थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है। एशियाई पैरा खेल 2023 से संबंधित कथनों पर विचार करना है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि एशियाई पैरा खेल 2023 ये कहाँ पे आयोजित किए गए? ये चीन के हांगझोउ में आयोजित हुए और इनमें भारतीय पैरा बैडमिंटन खिलाड़ी प्रमोद भगत ने गोल्ड मेडल जीता और भारतीय एथलीट सुमित अंतिल ने भाला फेंक स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता। दोनों के नाम याद रखेंगे, प्रमोद भगत बैडमिंटन में गोल्ड मेडल, सुमित अंतिल भाला फेंक में गोल्ड मेडल। आयोजन कहाँ पे हुआ एशियाई पैरा खेल 2023 का? चीन के हांगझोउ में। तीनों कथन सही है। अक्टूबर 2023 में हुई घोषणा के अनुसार देश का पहला नौसेना शौर्य संग्रहालय ये किस शहर में बनाया जाएगा? ये लखनऊ में बनेगा, यूपी में। हाल ही में जुनीपर वृक्ष को किस केंद्र शासित प्रदेश का राज्य वृक्ष घोषित किया गया है? तो लद्दाख का राज्य वृक्ष इसको घोषित किया गया है। निम्नलिखित पुस्तक और उनके लेखक के संबंध में कौन सुमेलित है आपको पता लगाना है। पुस्तकें हैं, पहली है the reverse swing colonialism to cooperation, ये पुस्तक लिखी है अशोक टंडन ने, ठीक है। और breaking the mould reimagining India's economic future, ये रघुराम राजन और रोहित लांबा की है। नीलाबू कुदिचा सेमांगल, ये एस सोमनाथ की है जो इसरो के चीफ हैं। India on their minds eight womens eight ideas of India, Ritu Menon की पुस्तक है, ठीक है। हाल ही में भारत के किस न्यायाधीश को अमेरिका के प्रतिष्ठित हार्वर्ड लॉ स्कूल ने अपने सर्वोच्च पेशेवर सम्मान अवार्ड फॉर ग्लोबल लीडरशिप से सम्मानित किया है? तो ये अमेरिका का जो है प्रतिष्ठित सम्मान है और ये मिला है डी वाई चंद्रचूड़ को, जो कि भारत के चीफ जस्टिस हैं। आगे देखते हैं, हाल ही में उत्तर प्रदेश का पहला मिशन शक्ति कैफे किस जिले में खोला गया है? उत्तर प्रदेश के गोंडा जिले में ये खोला गया है मिशन शक्ति कैफे। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के मॉक्सी ने किस ग्रह पर सफलतापूर्वक ऑक्सीजन उत्पन्न की है? मंगल ग्रह पर। हाल ही में हुए नियुक्त हुए व्यक्तियों के संबंध में कौन सुमेलित है ये आपको बताना है। सुल्तान इब्राहिम सुल्तान सिकंदर ये मलेशिया के राजा बने हैं। इंद्रमणि पांडे ये बिम्स्टेक के महासचिव हैं। रॉबर्ट फिको ये स्लोवाकिया के प्रधानमंत्री हैं। मध्य प्रदेश के संस्कृति विभाग ने साल 2023 के राष्ट्रीय किशोर कुमार सम्मान और राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान की घोषणा की है। इसके संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो पहला है आपका वर्ष 2022 का राष्ट्रीय किशोर कुमार पुरस्कार जो है ये अभिनेता धर्मेंद्र जी को दिया गया है और लता मंगेशकर पुरस्कार के लिए संगीत निर्देशक उत्तम सिंह का चयन किया गया है। दोनों के नाम आपको याद रखने हैं, राष्ट्रीय किशोर कुमार पुरस्कार धर्मेंद्र को, लता मंगेशकर पुरस्कार उत्तम सिंह को। हाल ही में पहली ग्लोबल स्टॉकटेक की सिंथेसिस रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की गई है? तो ये U N F triple C के द्वारा जारी की गई है। दुनिया का सबसे ऊंचा लड़ाकू हवाई क्षेत्र कहाँ पे विकसित किया जा रहा है? लद्दाख में।
ग्लोबल फिनटेक फेस्टिवल में किस संस्था ने फेस ऑथेंटिकेशन सिस्टम लॉन्च किया है? तो ये UIDAI ने लॉन्च किया है, ठीक है। तो हमने दो प्रैक्टिस सेट इसमें करे हैं। दो प्रैक्टिस सेट में जो है आपके क्वेश्चंस की संख्या हो चुकी है सौ, ठीक है। तो सौ सौ क्वेश्चंस के मैं पार्ट बनाऊंगा। एक पार्ट अभी आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ, एक पार्ट जिसका जो सौ क्वेश्चन का यानी दो प्रैक्टिस सेट अगले वो है आज ही मैं आपको शाम तक प्रोवाइड करा दूंगा। तो दो तीन चार वीडियो में ये सारा का सारा जो कंटेंट है आपका यहाँ से समाप्त हो जाएगा। पीडीएफ जो है मैं इसकी आपको पहले से ही शेयर कर चुका हूँ, केवल जो प्रैक्टिस सेट है इसकी पीडीएफ मैंने आपको पहले शेयर कर दी है टेलीग्राम पर। टेलीग्राम से अगर आप नहीं जुड़े हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मैं डाल दूंगा, वहाँ से जो भी ज़रूरी चीज़ें हैं मैं समय समय पर वहाँ पे शेयर करता रहता हूँ, वो काफ़ी आपके काम आ सकती हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।